नमस्कार, the INK NEWS में आपका स्वागत है। आज हम मोरवा गांव में मौजूद हैं और मोरवा गांव में हम एक जो पहल एक संस्था ने की है, संस्था के जो पदाधिकारी हैं उन्हीं से जानेंगे आज।
ये निर्बल कुटीर जन जन सेवा समिति जैसा कि संस्था का नाम है, तो उसको चरितार्थ करते हुए असहाय लोगों को लगभग पिलानी और आसपास के क्षेत्र में, मोरवा, भगीना, देवरोड, पिलानी इटसेल्फ, लगभग 35 लोगों को जो है एक कमरा और एक छोटी रसोई जो है वो, वो बना के दिया है। पिलानी की जो मुख्य संस्था है बिट्स और बीईटी, उनका जो है हम समय समय पे सहयोग लेते हैं। उनका बिल्डिंग डिपार्टमेंट से जो, जो वेस्टेज है और जो तो वो मटेरियल, जो रॉ मटेरियल जो है वो हम ऐसे का, काम में जो है वो उनका हमेशा सहयोग रहता है। तो लगभग 35 लोगों का ये काम हो चुका है। इसके अलावा संस्था प्रतिवर्ष जो है सर्दियों में रज़ाई और कंबल वितरण का कार्य कर रही है। Free medical camps, multi speciality camp भी लगा रही है। आई हॉस्पिटल में जो कैटरेक्ट सर्जरी भी जो है गरीब लोगों की करवाती हैं। मैं आभार व्यक्त करना चाहता हूँ हमारे बिट्स के डायरेक्टर जो आज मोरवा गांव में जो एक कमरा जो है निर्माण करके दिया उसके लोकार्पण के लिए पहुँचे हैं, और मोरवा सरपंच और मोरवा से पधारे हुए आसपास <clears throat> के गाँवों से जो पधारे हुए सम्मानीय नागरिकगण जो हैं वो संस्था के हमारे पदाधिकारी पिलानी से पधारे हुए सब सबका मैं आभार व्यक्त करना चाहता हूँ। धन्यवाद।
बिट्स के डायरेक्टर सुधीर कुमार बरई जी हमारे साथ हैं। सर, इस तरीके की नेक की पहल जो लोग कर रहे हैं, आपका क्या संदेश है लोगों के लिए ऐसी पहल के लिए?
आ, सबसे पहले तो नमस्कार, और ये मैं बहुत खुशी की बात है कि आ, सब लोग मिलजुल के कुछ ऐसा करने की कोशिश कर रहे हैं कि जिसकी वजह से जो निर्बल लोग हैं जिनके पास घर नहीं है उनके लिए घर बना के दिए जा रहे हैं। आ, ये संस्था ने जो पिछले सालों में पैंतीस लोगों के करीब घर बना के दिए हैं। आ, सबसे बड़ी बात यह है कि मैं खुद सिविल इंजीनियर हूँ, तो मुझे मालूम है कि पुराना मटेरियल यूज़ करके कैसे एक घर बना सकते हैं, और इस घरों में इस तरह के जो पहल की गई है तो उसमें काफ़ी तो मटेरियल का बचाव भी होता है, नेचुरल रिसोर्सेज भी बचते हैं, तो उसकी वजह से क्या होता है कि घर भी सस्ते में बनता है। तो मेरी तो सबसे यही पहल रहेगी कि जो भी अपने घर का रिनोवेशन करा रहा है या पुराना मटेरियल अगर निकल जाता है तो इस संस्था के लोगों को अगर दे दे तो हो सकता है कि उसका अच्छे तरह से इस्तेमाल हो सके। तो इस अभियान में I think सभी लोगों ने पार्टिसिपेट करना है और मैं चाहता हूं कि सब लोग पार्ट कर, पार्टिसिपेट करें। ये ज़रूरी नहीं है कि सेवा करने के लिए आपको फिज़िकली आना पड़ेगा, लेकिन ऐसी इस तरह से भी सेवा कर सकते हैं। और ये बहुत खुशी की बात है कि गुरुजी ने ये अभियान जारी रखा है। इस उम्र में भी उन्होंने जो रखा है, आज मैं जो भी यहाँ खड़ा हूँ, मैं गुरुजी के इनविटेशन पे यहाँ आया, मुझे खुशी लग रही है कि मैं यहाँ हूँ। सो फिर से एक बार मैं शुभकामना चाह कन्वे करूँगा कि जो इस घर को आज ऑक्यूपाई करेंगे। Thank you.
Bits campus के किस प्रकार से इसमें सहायता कर रहा सर, थोड़ा सा और जानना चाहिए।
बिट्स कैंपस की तरफ से जो हमारे जो कैंपस के अंदर काफ़ी रिनोवेशंस हो रहे हैं, तो काफ़ी वेस्ट मटेरियल्स वगैरह जनरेट होता है, और वो वेस्ट मटेरियल्स भी संस्था के लिए दिया जा जाता है।
Thank you very much sir.
सबसे पहला मकान हमने, एक घटना मेरे साथ हुई कि मैं एक गांव में गया तो वहाँ एक ये एक प्लास्टिक की पल्ली के तान के एक लड़की, विधवा लड़की और दो बच्चे उसके, और वो आग जला रही थी और मौसम ख़राब था, बूंदें पड़ रही थी, वो धूज रही थी और उसके नीचे वो आग जलाने की कोशिश करी, आग नहीं जल रही, बच्चे धूज रहे थे। मैंने देखा, मैंने कहा हे ईश्वर, कैसी कैसी व्यवस्था आपने दी है, कैसे कैसे। मेरा मन एकदम पिघल गया, मैं रोने लग गया। उसके बाद में मैंने ये संस्था बनाई और चिड़ावा के चेयरमैन सुरेंद्र गाड़िया, जिसके उनके घर में मेरा काफ़ी समय से विवाह शादी आना जाना था, वो बड़े मित्र थे, उनके पास मैं गया, उनसे बात की तो उन्होंने कहा ठीक आप संस्था बनाओ, और वो उनका देहांत हो गया। ईश्वर उनकी आत्मा को शांति दे इसी तरह से। और गरीब लड़कियां छात्राएं जो स्कूल जाती है लेकिन फीस नहीं बनती, प्रिंसिपल कहती है इनकी स्कूल छूटेगी, उनको हम फीस देते हैं, निःशुल्क फीस स्कूल में पढ़ने के लिए। हमने पिछले साल पाँच सौ पाँच सौ स्वेटर इस गांव में भी हमने सत्तर अस्सी स्वेटर स्कूल में बच्चों को बांटी थी। इसके साक्षी हैं डॉक्टर हरी सिंह सांखला, ये थे मौके पर और दूसरे लोग भी थे। हमने बांटी इस तरह से 500 स्वेटर हमने पिछले साल बांटी थी। है जो हमारी मदद करते हैं उनको हम पत्र लिखते हैं, उनको धन्यवाद देते हैं और उनसे बड़ा उनका बड़ा धन्यवाद ज्ञापित करते हैं कि वो हमारी संस्था का करते हैं। जब भी उनका कोई पत्र हमारे पास आता है किसी गरीब आदमी के लिए कि ये गरीब है, इसका ऑपरेशन कराना है, इसका मोतियाबिंद का ऑपरेशन है, तो हम यहाँ सिंगी हो सिंगी नेत्र चिकित्सालय है, उसमें मेरी चिट्ठी जाती है, वो फ्री ऑपरेशन करते हैं, कोई पैसा नहीं लेते।
जी जी धन्यवाद सर, धन्यवाद। तो ये संस्थाएं हैं जो मदद कर रही हैं लोगों की और मोरवा गांव में आ, मकान बना के दिया है हुआ वहाँ।
मकान बना के दिए है सिम्मू गुरु जी दीवाल जी इनको बार बार धन्यवाद। और हमारे को बढ़िया बढ़िया।
पहले पहले कच्चा में
हम पहले ये झुग्गी थी हमारे पास, ये झुग्गी में रह करते परेशान होते मैं मैं उठ जाऊँ थी कई बार यह झुग्गी, जब भी हम दुखी है इसको मैंने अभी मौज हो गई, हमारे कमरा बना दिया, रसोई बना दी, अच्छा अच्छा काम किया, इनको बार बार धन्यवाद।
लेकिन गांव गली गली घूम के इन्होंने कहीं से ईंटें ली, कहीं मैं देखता था कि बिट्स में भी जैसे पुरानी कोई बिल्डिंग तोड़ी गई तो वहाँ से कुछ लिया, कहाँ से कुछ लिया, और दूसरों के लिए इस प्रकार काम करना वो ही है कि जो सेवा उसी को बोलते हैं परहित, जिसमें खुद का हित ना हो। तो ये जज्बा देखने को इनमें मिला, इनसे बहुत कुछ सीखा है। करें, हमसे जो भी सहयोग बनेगा वो हम करते रहेंगे। इस परिवार को हार्दिक बधाइयाँ देता हूँ कि इनको आज रहने के लिए मकान मिला। नमस्कार।
हाँ, गांव के अंदर इन्होंने पहले भी जो इनके यहाँ कमरे बनवाए हैं, जो चार कमरे पहले भी बन के तैयार हो गए। आगे भी ये ऐसा काम करते रहे, बहुत ही पुण्य का काम है। इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।